हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे क्लास सिक्स का जो आपका पढ़ना है gk. तो यहाँ पे पहला चैप्टर है यहाँ पे Migratory Birds. तो Migratory Birds किसे कहते हैं? ऐसी बर्ड जो एक जगह से दूसरे जगह पे जाती हैं, ठीक है ना, उन्हें हम कहते हैं Migratory Birds, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए फन टू नो, तो सबसे पहले यहाँ पे ये पढ़ेंगे, लिखा है many migratory birds come from come to India from Europe. तो देखिए बहुत सारी जो बर्ड्स हैं वो इंडिया में आती हैं, कहाँ से? यूरोप से, अफ्रीका से, नॉर्दर्न एशिया से, साउथ ईस्ट एशिया से और साथ ही साथ वेस्ट एशिया से आती हैं, ठीक है। ये लोग क्यों आती हैं यहाँ पे? तो ये सर्च ऑफ फीडिंग ग्राउंड्स, यानी कि कुछ खाने पीने के लिए, साथ ही साथ जो क्लाइमेट होता है वो गर्म रहे इसकी वजह से आते हैं, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा आपकी ठंडी हो जाती है, ठीक है ना, तो ये लोग ठंडे में रह नहीं पाते, इसलिए ये गर्म जगहों पे आते हैं। तो गर्म जगह इनको कहाँ पे मिलती है? ये आपकी इंडिया में मिलती है, ठीक है। तो सबसे पहले शुरू करेंगे, एक एक बर्ड्स के बारे में पढ़ेंगे। देखिए ये बर्ड जो है आपकी नॉर्दर्न शोवोकर, इसका नाम है द नॉर्दर्न शोवेलर, ठीक है ना। तो नॉर्दर्न शोवेलर के बारे में हम जानेंगे। देखिए ये कैसी चिड़िया है, इसकी जो बीक होती है वो स्पून शेप की होती है, ठीक है ना। तो the duck uses to strain food from the water. और ये जो बत्तख है ये इसको क्या, किस लिए, जो इसके फूड होते हैं पानी को छन्नी करने के लिए, मतलब पानी को बाहर निकालने के लिए इसकी चोंच इस तरीके से होती है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे सेकंड नंबर पे आते हैं। सेकंड नंबर आपका क्या है? द ब्लिट्स रीड वैबलर। तो द ब्लिट्स रीड वैबलर ये जो आपकी चिड़िया है, ठीक है ना, इसके बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। तो ये कॉमन विंटर विजिटर, ये कब आती है? आपका विंटर सीजन में आती है। It feeds mainly on insect, और ये किस पे ज़िंदा रहती है? कीड़ों को खाती है। फिर है द बैकाल टील। तो बैकाल टील जो है आपका, देखिए बैकाल एक झील है जो दुनिया की सबसे गहरी झील है और ये रशिया में है, ठीक है। तो इसी के नाम पे इसका भी नाम पड़ा हुआ है the Baikal teal. Is the small duck, ये एक छोटा सा डक है, ठीक है। Known for striking head and neck pattern of the male bird. तो जो इसमें इसका जो सिर होता है वो बहुत ही अट्रैक्टिव है, ठीक है ना, पैटर्न की वजह से, ठीक है ना। और ये जो किसमें होता है, ये जो मेल बर्ड्स होती हैं इसमें बैकाल टील की, उन पे ये पैटर्न और ये अट्रैक्टिव चीज़ें होती हैं। फिर है यहाँ पे the blue throat is the small bird which sings very sweetly. और ये जो ब्लू थ्रोट है आपका, इसका जो गला देखिए ये ब्लू कलर का है, इसी वजह से इसका नाम ब्लू थ्रोट है। और ये बहुत ही अच्छा गाती है, इसकी आवाज़ बहुत ही सुरीली है। और ये भी किस पे ज़िंदा रहती है? ये कीड़ों को खाती है, ठीक है ना। सोचिए कीड़े खाने वालों की आवाज़ सुंदर होती है। <laughs> चलिए यहाँ पे आते हैं द यूरेशियन टील। तो यूरेशियन टील आपकी ये बर्ड है और इसके बारे में पढ़ेंगे। ये डक है और ये कहाँ पे रहती है? मार्शेस यानी कि दलदल वाली जगहों पे रहती है, ठीक है ना। It lends its name to the blue green colour. और इसका नाम यूरेशियन टील क्यों रखा गया है? क्योंकि यह नीले और ग्रीन कलर की होती है, ठीक है। फिर यहाँ पे है द नॉर्दर्न पिनटेल। तो नॉर्दर्न पिनटेल, पिन का मतलब क्या होता है? इसकी जो पूंछ है देखिए एकदम नोक है ना, टेल पिन की जैसी है, ठीक है, यानी कि निडल की जैसी है। तो द नॉर्दर्न पिनटेल एक ब्यूटीफुल आपका बत्तख होता है और ये स्प्रिंग सीजन में आता है, ठीक है ना।
लिखा can spring into flight from the water surface. और ये देखिए पानी के सतह से ही क्या हो सकती है, यहीं से ये उड़ सकती है। इसको ज़मीन पे आएगी तब उड़ेगी ऐसा नहीं है, पानी से ही, पानी की सतह से ही ये उड़ सकती है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे लिखेंगे द पैसिफिक गोल्डन प्लोवर। तो द पैसिफिक गोल्डन प्लोवर, देखिए ये चिड़िया है, इसका क्या काम है, ये अब बहुत ही लंबी दूरी तक उड़ सकती है, ठीक है ना। और ये it's come from Arctic tundra region, और ये कहाँ से आती है, ये आर्कटिक और टुंड्रा रीजन से आती है, ठीक है ना। चलिए, यानी कि एकदम south south pole north pole जो होता है वहाँ से, वहाँ से, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं द ग्रेटर फ्लेमिंगो. फ्लेमिंगो के बारे में देखिए जानते हैं, फ्लेमिंगो के बारे में हमें पढ़ना है। अब देखिए ये क्या होता है, फ्लेमिंगो एक बड़ा पक्षी होता है, यानी कि इसकी जो साइज़ होती है वो बड़ी होती है। साथ ही साथ ये मैक्सिमम आपका वन पैर पे ही खड़ा रहता है, स्वैम्प यानी दलदल एरिया में रहता है, वहाँ पे मछलियों को पकड़ता है और खाता है, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिए क्या है, द रोज़ी पेलिकन. तो, तो द रोज़ी पेलिकन ये वाली बर्ड है आपकी, ठीक है। और ये बड़ी बर्ड होती हैं, इनके जो पंख होते हैं वो बहुत ही बड़े होते हैं, और साथ ही साथ ये पानी पे क्या होते हैं, बहुत ही आराम से पीसफुली तैरते भी हैं, ठीक है। चलिए, तो इतने माइग्रेटरी बर्ड्स के बारे में हमने पढ़ लिया। अब यहाँ पे कुछ पढ़ते हैं, क्या लिखा है, द पाइड क्रेस्टेड कुकून, ये बर्ड है, इसका नाम है पाइड क्रेस्टेड कोकून, ये माइग्रेटरी बर्ड है और it is associated with the Chatak और पपीहा, ठीक है ना। और ये पपीहा से भी जुड़ा हुआ है, ठीक है ना। A bird mention in the ancient इंड्री Indian poetry, the Chatak was portrayed as a bird that yearn for rain, ठीक है ना। तो देखिए इसमें क्या होता है, जो चटक और पपीहा कहा गया है ना, तो ये लोग क्या करते हैं, ये इंडियन पोएट्री में प्राचीन टाइम में ये जब चिड़िया गाती थी, ठीक है ना, जब ये बोलती थी तो इसका मतलब क्या होता था कि अब ये बारिश होने के लिए गा रही है, ठीक है ना, या बारिश होने वाली है, ठीक है। तो दोस्त यहाँ पे माइग्रेटरी बर्ड्स का वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।